अगर आप कमन कर रहा हो कुछ चटपटासा क्रिस्पी और चटाकी दार खाने का तो जटपट से बनने वाली ये आलू टिक्की बना के त्यार करें कम समय में बन के त्यार होती है तो उसके लिए हमें छोटे साइस के आलू ले लेना है तो ये देखिए इनको बेबी आलू भी बना के त्यार करेंगे आलू टिक की फ्लेवर वही मिलेगा मार्केट जैसा ये गारंटी है मेरी तो फ्रेंग्स हम फेल को इस्प्रेट कर लेंगे पूरे तबे पर आलू की बात करें तो आप यहां पर कोई भी आल ले सकते हैं जो आप इस्तवाल करते हैं तो आलू उससाथ से अलू हमको मैं खुरे बनाना है मतलब शाप से हमको प्ला करेंगे औरली क्रिस्पी करारी बनके त्यार होगी पुरी रस्पी देखेगा और रस्पी पसंदा है तो लाईक जरूर किजिए और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लिजेगा बहुत ही इंस्टेंट फटा फट से बनने वाली आलू टिकी की रेसिपी में आपके लिए लेकर आई हूं जो 100% सभी को बहुत पसंद आएगी यह गैरंटी है मेरी और यह ठीकिया जब पक करके थोड़ी से सॉफ्ट हो हैंसे इस पर पूरे पें डाल देंगे आरा रोट ऐसे करने से यह ठीकिया बहुत जाथा क्रिस्पी बनती हैं बिल्कुल मार्केट जैसे फ्रेवर आपको वही मिलेगा बस बनाने का तरीका अलग है मतलब यह आलू टिक्की की रेसिपी इतनी इजी है इतनी एजी है कि इसे 6-7 की बालकाएं भी आसानी से बनाकर त्यार कर सकती है और महमान तो पूस्ते राज आएंगे कि इतनी जल्दी फटा फट से यह ठीकिया कहां से मंगाली मुझे तो पता ही नहीं चलेगा यह घर की बनी टिक्की है या बाजार की टिक्की है तो फ्रेंड्स एक तरफ से जब को वही मार्केटolia मिलने वाला है यह देखे पलट त्यार है तियार है चानी लेनी है और एक मचerold तो ऑसके बन के टिक्क या त्यार होती है तो उस prin Stress जाब एग़ों बना के बोवाट ऑच्छी लगेगी ऐसे डाल देंगे और इस पर से आहल हुए उन्हाराल भी तो यह सेट हो जाती है तो बहुत ही क्रिस्पी बन के त्यार होती है तो देखिए दोनों साइट से अलटते पलटते हुए हमने इन टिक्यों को पका लिया है और यहां पर आप चाहें तो फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा लीजेगा तो यह जल्दी हो जाता है तो आप बैठे रहें मतलब बहुत इजी है आसान है मतलब जादा मेनत मशक्कत करने की कोई ज़रत नहीं है बस आलू अबालिए और डाल दीजे तवे पर पकती रहेंगे आराम से पक्के बड़िया क्रिस्पी हो जाती है यह बहुत ही कुरकुरी और बहुत ही लजीज टिक्की बन के त्यार होती तो इन टिक्क्यों को हमने रेडी कर लिया है आप और पकाना चाहें तो और पका लिज़िए लेकिन ऐसे ही यह टिक्किया बहुत ही सोधी सोधी से खुश्भू लेकर आएंगी बहुत बढ़िया लगेंगी अब यहाँ पर मैंने इन पकाने का प्रोसेस बंत कर दिया है टि को ऐसे बिचहा लेंगे exami'' PP करके सभी टिक्यूं को लगा लेंगे experiment तो लगा लिए मैंने प्ले को एक साइड में रख देंगे अब telling गोल बना लिजे चुर बना लीजिए मैंने यहां पर हाड का शेफ देने का प्रयास किया है हें देखें रोट का शेफ को और रीडी कर लेंगे यहां पर फ्रेंट्स मैंने सारी टिक्यों को हाड का शेफ दे दिया है बन गया है हाड का शेफ आप अहीं सही थोड़ी खा लेना है इसे देना है फ्लेवर तो वही मार्केट वाली सारी चीजे हम इसमें आड़ करेंगे और आप देखेगा देखने में जितनी अच्छी लगेगी खाने में उससे कहीं ज्यादा अच्छी लगेगी तो चोटी-चोटी टमाटर के पीस को काट करके इसक शुब खांके देखा जाये तो फ्रेंट इसके साइड-साइड में ला रहत है क्पारी कट किया हूआ लगा देगे ये देखेव फ्रेंब्स को भी मैंने सैट कर दिया है और इसंटिककी के लिए आपको कुछ भी बाहर से लाने कि जूरत नहीं है बाजार से कोई भी एक भी सामान लाने की जूरत नहीं है सारा समान आपके किचन में अबिलेबल रहता है क्योंकि डेली की खाने में हम इन चीजों का इस्तमाल तो करते ही करते हैं तो हरी धन्या लगा देंगे लास्ट में उसके बाद हम टिक्की को देंगे फ्लेवर ये देखिए शेव बनके है त्यार बहुत ही बढ़िया लग रहा भाई मुझे तो बहुत अच्छा लग रहा अगर आपको भी अच्छा लग रहा तो कमेंट करके जरूर बताइएगा अब भाई इसमें सारी चीजे तो लग गई है आप देना है इसे फ्लेवर तो फ्लेवर के लिए हम मसाले और चटनिया डा परोल लेना है चार चमच चीनी डाल से दी है और एक चमच इसमें मेरी लाल मिर्ग डाल बका ले जब तो चटनी बनके रह डाया पर चाहें जो प्लेवर डाल ना चाहिए इसके बाद में हम इसमें दआ है तो जैकल कृट्ष इसमें नामल दही है ताज आ है लेकिन इस बूने हुए जीरे का पाउडर या फिर चाट मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं उसकी रास्पी भी मेरे चानल पर मिल जाएगी और डालेंगे इसमें आलू भुजिया बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है और देखने में भी बहुत अच्छी लगती है तो आलू भुजिया डा करें जिते लोग को देना है मतलब जिते लोग को करना है आप सइड साइड से निकालते जाए और सब्सक्राइब इस तरीके से अपने टेस्थ कमें डिक्डियों जाहिं व्हलेता सकते हैं तो एक meditate को भी आप ऐसे बनाके सर्फ कर सकते हैं तो एक साथ में दो पत्रिका रखर करके सब करके आपको दिखाओंगी तो तक वृष एक साथ और इस वाली फ्लेट में भी रखेंगे इसके बाद मैं आपको बताऊगी कि कैसे इसको सर्फ करना है और क्या-क्या चीजे इसमें डाल करके आप और भी बढ़िया फ्लेवरफुल इसे बना सकते हैं तो सबसे पहले आलू में डालेंगे चट्नी तो मीठी वाली चट्नी डालेंगे अगर आपको खटा पसंद है तो आप यहाँ पर खट्टी वाली चट्नी भी डाल सकते हैं आप चूर पॉडर से खटी मीठी दोरों प्रकार की चट्नी इंस्टेंट आप बना के त्यार कर सकते हैं इसकी बाद जाएगा दही और इसकी बाद आपको सैलीड में जो पसंद हो आप इसमें डाल लीजे क्योंकि इसका फ्लेवर चाट में बहुत अच्छा लगता है आप यहां पर कसी हुई गाजर या कसी हुई मूली का इस्तवाल भी कर सकते हैं इसे भी डाल देंगे छी ककी ओडंड से डाल देंगे गाजर गाट आमक बूनें हुए जीडे आप पउडर डालेंगे जाएगा इस चाट मसाले से तिक्की तो बहुत जब्स प्लेवर फुल हो जाती है तो इसकी रासिपी भी मेरे चानल पे मिलेगी अगर आपको देखना हो वीडियो तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूगी आप उससे भी देख लीजेगा तो इस चाट मसाले को किसी भी चीज़ के साथ आप खाए दही बड़े के साथ छोले बटूरे के साथ मतलब छोले के साथ मतर के साथ या अलू चाट के साथ सभी के साथ बहुत अच्छी लगती है तो जब कर रहा हो कुछ चटपटा सा खाने का तो यह वाली रैसपी तो बनाना बनता है फ्रेंट्स जरूर से बनाईएगा याद करके बनाईएगा और हमें बताइएगा कि यह रैसपी आपको कैसी लगी और रैसपी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक का बटन जरूर क्लिक करिएगा कंजू सी जरा भी मत करिएगा मैं फिर मिलूंगी आपको एक नए वीडियो में एक नई रैसपी के साथ में तो ऐसी ही यूनिक और फंटेस्टिक सी रैसपी देखने के लिए हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और आल के बटन को प्रेस कर पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया बाई बाई